तार जाव कि अर्जिद्र जी ने बहुत ही डिटेल्ड में गुजरात की जो पिस्तूज है गुजरात का जो पॉलिटिकल कन्फिग्रेशन है उसको रहा है और रिश्चित तोर पे बहुत ही विश्चित जानकारी विन्हों ने जी एक संसोधन में छोटा सा करना चाहता हूं मुकेश भरद्वाज बोल गए मुकेश अगनिहोत्री है जो अभी एक अफ़ार के सब्बादक है विपक्ष के नेता है वहाँ पर जो है वो भी हम लोगों के पतरकारिये सहयोगी रहे तो अब वो निश्चित तोर पे जो बहस के जो इसूज है और जिस तरह से इसकी थिए कि मामला यह है कि काघ्रेश पार्टी चुनाव प्रचार ही नहीं करती और इसलिए चुनाव हार जाती है तो बहस आपकी इसी से सुरू हुई है और उसमें यहीं है कि वो उन विद्यार्थियों की तरह है जो इंतहान के दिन ही तैयारी करते हैं साल भर मटरगस्ति करते हैं और उसके बाद तो वो पास हो तो कैसे पां तो ये एक चीज बताई जाती है और भरती जनता पार्टी ने जो चुनाव प्रडाली चुनाव लड़ने की पूरी एक तरह से नॉर्म सेट किया है चुनाव लडने की जो पधभतिपिए वो पिछले सभी सितियों से अलग है अ लेकिन अभी तो उसकी कोई सीमा नहीं है जो आसमार और गर्द की बात कर रहे है सतीज जी वो अब भाजपा और विपक्षी दलों की बीच में लिश्चित तोर के है जो आप चुनाव का जो खर्च है उसकी आपने जो भी मानक सीमाए है चुनाव आयोग दोरा उसकी सब को त कर दिया गया है दोनों लगभग एक हो गए है यह जो फर्क थोड़ा सर्मा सर्मी होता था जिस आधार पर याद कीजिए कि इत्रागाधी का चुनाव रद्न हुआ था अगर वो नार्म आज अपनाया जाए लाहबाद हाई कोट में जो अपनाया था तो मुझे लगता है कि भारती जनता पार्टी के बहुत कम नेता बचेंगे जिनका चुनाव रद्न है यह बहुत ही अजीब इस्किती बन गई है तरकारी संसाधनों का जुरुपयोग जो है वो गवर्नेंस का जुरुपयोग और चुनाव तारीखों का उस तरह से अलान और अब कहा जा रहा है कि प्रायर प्रेशिडेंट भी रहा है कि कोई ऐसी बात नहीं है दो राज्योग के आसपास चुनाव होने जा रहे हैं तो उनमें अंतर कर दिया जा है चालिस दिनों का अंतर है विधान सभाओं के कारेकाल के सवाप्त होने का तो उन सारी चीजों को एक तरह से वो लॉजिक दिया गया है जो मुख्य तुनाव आयुप स्रीकुमार जी वो सब सारी बाते आई हैं लेकिन वो वास्तों में वो बाते निस्पक्ष हैं नीट्रल ह या वो चीजे जो है वो कहीं न कहीं किसी को फेवर करने के लिए यह सच मुश अपडर्वेशन यह सच मुश अनुबेशन का जाजका मिसेंद लेकिन यह हम यह माल ले कि जो बीजेटी ने च्टिये हैं अब सभी को उसी तरह का नार्ड अपना लेना चाहिए चुनाव जीतने का और बिना उसको अपनाए चुनाव नहीं जीता जोड़ा अगर हम उसी तरह के साधनों के उपयोग दुरुपयोग के मार्थ पे चलते रहें तो क्या हम जो है वह इस लोक वाला एक delivery machinery के रूप में कर्वर्ट नहीं करते जा रहें यह बड़ा सवाल है लेकिन हिमाचल में जो भी जो प्रजेंस है कांग्रेश की वह प्रजेंस कांग्रेश की जो है वह उतरपरदेश जैसी बिलकुल नहीं है उतरपरदेश में बहुत सारी रेलिया की थी यह करीब एक सोनब्बे दोसों के आसपास रेलिया थी प्रियंका ने और प्रियंका ने जो है वो रोट शोव भी तवी 50 के आसपास किये थे तो उसमें भीड भी जूटी थी और तोलन में भी भी जूटी है भीड कोई criteria तो नहीं होता लेकिन जहां आपके party का आधार होता है जहां का वहां पर भीर से कारकरता मेसेज लेके इसको वोट में कर सकते हैं तो निशित तो पर जो है वह एक चीज जो बन रही है कि एक तो एक मिडिल क्लास और दूसरी बात जो प्रियंका गादी ने कहिए उस पर भी हमें गौर्ड करना चाहिए तो तो पैंसनी स्कीमों की बात उन्ह पर ही देने की बात्ति एक तरफ ओल्ड सक्षन को जो जो बुजूर्ग लोग है उनको साध रही है कांग्रेस एक तरफ इवाबर्ग को साध रही है अब उसके पास तो ऐसा नहीं है कि यूद बंदे भारत ट्रेन तुरंट चला दे कोई और काम कर दे वह सरकार में नहीं है तो वो चीजे तो तब बतरेंगी जब सेंटर में कांग्रेस की गौवर्मेंट आए जिसकी संभावना बहुत प्रबल संभावना तकाल तो नहीं दिखती है जो भी इस्तितिया मने तो उनके हाथ में वो कर नहीं है तो दो रास्ते हैं जो मुझे लगता है कि या तो सभी प हर्स और रचना और जो है जिसकों की डॉहिया कहते थैं कि ओठ रौडा और जेल अबतलब जो है वो जेल का प्रतीक है तो चुनावी राजमीत में हस्तक्षेव का प्रतीच तो कांगरेस पार्टी जो है वो लुहिया के आदर्शों पे भले नहीं चलने का दावा करती लेक पर चल रही है और अपना कर रही है अब यह बात अलग है कि कांग्रेश पार्टी के भीतर कहीं कोई खीचतान है यह बात जरूर बार बार कही जाती है अभी एक बड़े नेता जो है कुछ कांग्रेश पार्टी के तो मैंने उनको रोग करके कहा कि कांग्रेश के जो बड़े इस्टार कैंपेनर हैं उनके साथ आपने जो है वो जीनु से निकले हुए मार्चवादियों को क्यों लगा रहा है और वो वो दिक्कत आपने क्यों पैदा कर रखी है कि वो राहुल गादी से पार्लेमेंट में भाशन दिला देते हैं कि भारत एक राष्ट नहीं है तो आप कम से कम जो जमीनी इस्थिती है इस देश की उसको आप जो है वो समझाने वाले लोगों को सलाकार की भूनिका में रखिए तो हो सकता है कि प्रियंका के सलाकारों उसको लेकर के और रहुल के सलाकारों के बीच में कोई चीजतान चलती हो पारिवारी की सतर पर क्या है दोनों में मेरे पास थोड़ा पहुत ऐसा फीडबेक कोई कह देता है मोरे पास कोई विश्वास करने का कारण नहीं है कोई परबाद नहीं है लेकिन फिलहाल कांग्रेस जो है वो संधर्स और च पर्यत्न की चिंता करता हूं तो परिणाव और परियत्न में मैं परेगWe प्रेस करती हूई पार्टी बिख रही है अर्जिंदर जी ने भी बताया कि पहले भी जो है निए वो वहां पर कैंपर हुआ है और अभी भी रेली हूई और शिलसला सुरू हो गया है तो पुछ कर दो कर दो